Hello students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे diagonal relationship of representative elements and कुछ important compound of P block elements. तो पी ब्लॉक एलिमेंट्स के कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स को भी डिस्कस करेंगे और diagonal relationship को भी डिस्कस करेंगे। तो ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, आपको इसको सिर्फ जो है एज एक कॉन्सेप्ट लेना है। अब सबसे पहले डिस्कस करेंगे डायगोनल का मतलब क्या है। डायगोनल जो है, हम कभी भी इंक्लाइनेशन में कोई चीज़ होती है उसे हम डायगोनल कहते हैं। अगर हमारे पास एक यहाँ पर सर्कल है तो यहाँ से अगर एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक हम एक लाइन ड्रा कर देते हैं तो इसे, इस लाइन को हम डायगोनल कहते हैं। तो ऐसे ही हमारे पास एलिमेंट्स के अंदर भी क्या होता है, डायगोनल्स एलिमेंट होते हैं। एक एलिमेंट के अपोजिट में जो एलिमेंट होता है उसे हम डायगोनल एलिमेंट कहते हैं। तो सिलिकॉन का एस्टेटीन क्या है, ये डायगोनल एलिमेंट है। तो कार्बन का सल्फर ये डायगोनल एलिमेंट है और ऑक्सीजन का क्लोरीन जो है ये डायगोनल एलिमेंट। तो इस तरह से ये हमारे पास डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं। अब इन डायगोनल एलिमेंट्स का एक दूसरे के साथ क्या रिलेशनशिप है ये हम यहाँ पर आज डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर सिर्फ हम कुछ ही पेयर्स जो हैं, तीन पेयर यहाँ पर हैं डायगोनल एलिमेंट्स के, उनको डिस्कस करेंगे और उनसे हमें एक जनरल कॉन्सेप्ट मिलेगा कि डायगोनल रिलेशनशिप्स कैसे होते हैं। तो आइए देखते हैं the resemblance in properties of with elements located diagonally each other. मतलब यहाँ पर जो डायगोनल अपोजिट हमारे पास मौजूद हैं, जैसे कि बेरिलियम और एल्यूमिनियम, लिथियम और मैग्नीशियम, इनके बीच में क्या प्रॉपर्टीज़ सेम हैं या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं जो एक दूसरे से रिजेंबल करती हैं, एक दूसरे के जैसी प्रॉपर्टीज़ इनके पास हैं, तो वो रिलेशनशिप हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। Same elements of second and third group, कुछ एलिमेंट्स हमारे पास हैं सेकंड और थर्ड पीरियड से। सेकंड और थर्ड पीरियड से हमने कुछ एलिमेंट्स लिए हैं। हमारे पास सिर्फ तीन पेयर यहाँ पर बन रहे हैं जो कि एक दूसरे के साथ प्रॉपर्टीज़ शेयर करते हैं, एक दूसरे के जैसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। बाकी हर एलिमेंट जो है वो डायगोनली अपोजिट एलिमेंट वो अपनी प्रॉपर्टीज़ सेम शेयर नहीं करते, डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो यहाँ पर सिर्फ हम तीन पेयर्स के डिस्कस करेंगे कि तीन पेयर के अंदर क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ जो है वो सेम आ रही हैं डायगोनल के हिसाब से। तो बाकी के ज़्यादा आपको इस टॉपिक के डीप में नहीं जाना कि कौन-कौन से एलिमेंट्स जो हैं वो डायगोनली अपोजिट होते हैं और रिएक्शन और प्रॉपर्टीज़ सेम होती हैं। आपको सिर्फ इन तीन, तीन पेयर्स पर ध्यान देना है। सबसे पहला पेयर है लिथियम एंड मैग्नीशियम। तो ये जैसे कि हमारे पास वन ए ग्रुप से हैं, ये टू ए, ये थ्री ए, ये फोर ए ग्रुप से हैं। चार, पहले चार ग्रुप से ये एलिमेंट्स हैं। लिथियम का जो है मैग्नीशियम के साथ एक रिलेशनशिप है, डायगोनली रिलेशनशिप है, और बेरिलियम का एल्यूमिनियम के साथ है, बोरॉन का जो है सिलिकॉन के साथ है। बाकी ज़्यादा एलिमेंट्स का हम डिस्कस नहीं करते। लिथियम एंड मैग्नीशियम, इसमें देखते हैं क्या प्रॉपर्टीज सेम है लिथियम की और मैग्नीशियम की, तो ये कैसे डायगोनली एक दूसरे से रिलेटेड हैं।
सिमिलर एटॉमिक रेडियस, इन दोनों का एटॉमिक रेडियस जो है वो सिमिलर है, मतलब एटॉमिक साइज़ इन दोनों की सेम है। तो क्योंकि ये एक ही एक पीरियड के अंदर भी नहीं आते, अलग-अलग पीरियड के अंदर आ रहे हैं, फिर भी इनका जो एटॉमिक रेडियस है वो सेम हो रहा है। मतलब ये डायगोनल एक रिलेशनशिप है जिसके अंदर इनका एटॉमिक रेडियस तकरीबन सेम आ रहा है। तो कितना आ रहा है, लिथियम है 152 पिकोमीटर एंड मैग्नीशियम जो है 160 पिकोमीटर आ रहा है। तो देखें थोड़ा सा डिफरेंस है, 8 पिकोमीटर का इन दोनों में डिफरेंस है। बाकी तकरीबन अलग-अलग पीरियड हैं तो जो शेल हैं वो भी अलग होंगे। लिथियम के अंदर जो है, लिथियम हमारे पास सेकंड पीरियड से है और मैग्नीशियम हमारे पास थर्ड पीरियड से है। तो सेकंड पीरियड से इसमें 2 शेल होंगे और इसके, इसके अंदर 3 शेल होंगे। अलग-अलग शेल नंबर हो, होने के बावजूद भी इनका जो एटॉमिक रेडियस है वो तकरीबन सिमिलर है। तो इसीलिए ये दोनों एक दूसरे से diagonal relationship शेयर कर रहे हैं। उसके बाद हमारा पॉइंट है similar electronegativities in lithium and magnesium. Lithium और मैग्नीशियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो तकरीबन सिमिलर है, क्योंकि यहाँ पर ये डायगोनली रिलेटेड हैं तो इसीलिए इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है। और ये भी एक प्रॉपर्टी है जो कि diagonal elements के अंदर यहाँ पर हमारे पास 3 पेयर्स के अंदर ये देखने को मिलती है। लिथियम का है हमारे पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है 1.0 और मैग्नीशियम की है 1.2, तो सिर्फ 0.2 का डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, तो एकदम सिमिलर जो है इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ इनके बीच में है। लाइटर देन ग्रुप मेंबर्स, ये दोनों जो हैं अपने ग्रुप मेंबर्स से अलग हैं, मतलब दोनों आपस में शेयर कर रहे हैं, ये हल्के होते हैं, लाइटर होते हैं, बाकी जो, अ, ग्रुप के एलिमेंट्स हैं उनसे ये लाइटर हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है लिथियम और ये मैग्नीशियम है, ये आपस में जो है ये दोनों लाइटर हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर ये, अ, ये हमारे पास लाइटर हैं तो ये बाकी ग्रुप के सारे मेंबर्स भी लाइटर होंगे, लेकिन वो लाइटर नहीं है, लेकिन ये दो जो है ये हल्के हैं, लाइटर हैं। उसके बाद है oxides of lithium and magnesium are less soluble in water. Lithium और ऑक्सी, अ, मैग्नीशियम के जो ऑक्साइड्स बनते हैं, मतलब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करते हैं तो लिथियम ऑक्साइड और मैग्नीशियम ऑक्साइड बनते हैं। ये जो है लेस सॉल्यूबल होते हैं, पानी में कम सॉल्यूबल होते हैं, पानी में इतना जल्दी सॉल्यूबल नहीं होते, लेकिन बाकी ग्रुप के बाकी मेंबर्स के जो ऑक्साइड हैं वो जल्दी सॉल्यूबल हो जाते हैं। तो ये दोनों की प्रॉपर्टी अलग है और वो एक दूसरे से ये दोनों शेयर करें, एक दूसरे की जैसी सेम प्रॉपर्टी है इनके बीच। दूसरा हमारे पास जो पेयर है वो diagonal elements का है, बेरिलियम एंड एल्यूमिनियम। तो यहाँ पर ये हमारे पास है बेरिलियम जो कि टू ए ग्रुप में है, यहाँ पर थ्री ए ग्रुप में जो है ये हमारे पास कौन सा है, एल्यूमिनियम। तो एक तरह से ये diagonal relationship है, ग्रुप पीरियड्स जो है वो सेम है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा दूर है बीच में इन ट्रांजिशन एलिमेंट्स की वजह से। तो यहाँ पर हम ये भी इन्हें भी डायगोनल ही कहेंगे। तो यहाँ पर बेरिलियम और एल्यूमिनियम इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बिल्कुल ही सेम है, 1.5 दोनों की है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम आ रही है। पैसिविटी विद नाइट्रिक ऑक्साइड, तो पैसिविटी का मतलब है अनरिएक्टिव, ये जो है अन रिएक्शन शो नहीं करते, मतलब रिएक्शन नहीं करते नाइट्रिक ऑक्साइड के साथ, नाइट्रिक एसिड के साथ। तो दोनों ही एलिमेंट जो है इस नाइट्रिक ऑक्साइड के साथ पॉजिटिविटी शो करते हैं, मतलब ये रिएक्शन नहीं करते। और इस तरह से इन दोनों की प्रॉपर्टी सेम आ रही है एक डायगोनल के हिसाब से। Beryllium chloride and aluminium chloride act as a Lewis acid. अब लेविस एसिड क्या होता है? तो लेविस एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने कहा था कि जो एसिड होते हैं वो इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। तो इलेक्ट्रॉन को जो एक्सेप्ट करता है वो एसिड होता है। तो ऐसा एसिड जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकता हो उसे हम लेविस एसिड कहते हैं। तो बेरिलियम क्लोराइड और एल्यूमिनियम क्लोराइड ये लेविस एसिड के तौर पे दोनों काम करते हैं, मतलब दोनों जो है इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये दोनों जो है अप, आपस में सेम प्रॉपर्टी रख रहे हैं। उसके बाद है बोरॉन एंड सिलिकॉन। तो बोरॉन और सिलिकॉन ये भी दोनों जो है डायगोनल एलिमेंट हैं। क्लोजर एंड नियरर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इनकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वो तकरीबन सिमिलर है, एक दूसरे के जैसी है, थोड़ा सा डिफरेंट है। इसकी बोरॉन की है 2.0 जबकि सिलिकॉन की है 1.8, 0.2 का इनमें भी डिफरेंस है। सेम डेंसिटी है दोनों की, जैसे कि बोरॉन की डेंसिटी है 2.35 और इसकी यहाँ पर सिलिकॉन की है 2.34। तो इस 0.01 का जो है दोनों के अंदर डिफरेंस है और ये तकरीबन इनकी डेंसिटी सेम आ रही है। बाकी दोनों मेटलॉइड हैं और ये कैटाइंस जो है नहीं बनाते, मतलब ये कभी भी ए, कोई इलेक्ट्रॉन लूज़ नहीं करते, मतलब कैटाइंस नहीं बनाते। पॉजिटिव चार्ज वाले जो आयंस होते हैं उन्हें हम कैटाइन कैटाइन कहते हैं। तो पॉजिटिव चार्ज वाले आयन कभी भी ये नहीं बनाते, दोनों जो है मेटलॉइड होते हैं। ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो दोनों एलिमेंट्स की सेम हैं। तो आगे चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स के पास। ये हमारा टॉपिक यहाँ पर ख़त्म होता है। आगे इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स के बारे में, एलिमेंट्स के बारे में डिस्कस करते हैं। Some important elements and compounds and उनके यूजेस, ठीक है। आइए देखते हैं इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं इसके अंदर और क्या-क्या यूजेस हैं उनके। तो ये हम देखने वाले हैं। कुछ कंपाउंड्स भी हैं, कुछ एलिमेंट्स भी हैं। सबसे पहला जो एलिमेंट है वो है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट एक एलिमेंट है जो कि बहुत ही ज़्यादा यूजेस हैं इसके। सबसे पहला यूज़ है कॉइल्स। कॉइल्स का मतलब है वायर्स बनाना। वायर्स बनाने के लिए हम एल्यूमिनियम का यूज़ करते हैं। दूसरा यूज़ है एलोय। एलोय क्या होता है? जब भी हम दो मेटल्स को आपस में मिक्स करते हैं तो एक नया मेटल बन जाता है और वो उसके अंदर उन दोनों की मिक्स्ड प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जो मेटल अगर हमने दो मेटल्स को ऐड किया है तो क्या होगा, ये आपस में मिलकर जो है, ये अगर मेटल्स हैं, सॉरी क्लोरीन एक गैस है, अगर हमने सोडियम लगा दिया तो यहाँ पर दो मेटल्स हैं, ये मिलकर एक नई चीज़ बना देंगे और इनके अंदर ये आपस में रिएक्शन तो नहीं करेंगे क्योंकि दोनों मेटल हैं तो रिएक्शन नहीं कर सकते, तो इसलिए ये आपस में एक अलॉय बना देंगे और इस अलॉय की प्रॉपर्टीज़ जो है इन दोनों की मिक्स्ड प्रॉपर्टीज़ होंगी, इन दोनों की प्रॉपर्टीज़ इस अलॉय के अंदर मौजूद होंगी, तो उनको हम अलॉयज़ कहते हैं। ये एल्यूमिनियम जो है अलॉयज़ बनाने में बहुत यूज़ होता है। किचन के यूटेंसिल बनाने में, मतलब किचन के बर्तन बनाने में भी ये एल्यूमिनियम यूज़ होता है।
विंडो फ्रेम्स, घर की जो खिड़कियां हैं उनके फ्रेम्स बनाने में भी एल्यूमिनियम यूज़ होता है, क्योंकि एल्यूमिनियम सख्त होता है और वो विंडो के फ्रेम्स बनाने में यूज़ किया जा सकता है। चॉकलेट फॉइल्स में आपने देखा होगा कि चॉकलेट जो होते हैं उनके ऊपर क्या होता है, एक तरह की ऐसी शीट लगी होती है जो कि बहुत चिपकी सी होती है और एकदम सिल्वर कलर की होती है। ये एल्यूमिनियम की शीट होती है। तो ये जो है शादियों में जो लगाए जाते हैं सब्सटेंस पे, बहुत सारी चीज़ों पे ये शीट लगाई जाती है। चॉकलेट्स पर भी ये शीट जो है ऐसे लगाई जाती है और ये बहुत ही रेजिस्टेंट होती है। ये किसी भी हीट वगैरह से और बाहर के टेम्परेचर वगैरह से उसको हमारे खाने को बचाती है, चॉकलेट्स वगैरह को प्रोटेक्ट करती है। तो इस तरह से ये चॉकलेट फॉइल्स के अंदर भी यूज़ होती है। उसके बाद है सल्फ़र। सल्फ़र किसके अंदर यूज़ होता है? सल्फ़र हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड को प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है। तो ये हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड हमने बताया कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, तो इसीलिए सल्फ़र की भी इम्पोर्टेंस इसकी वजह से हो रही है। तो सल्फ्यूरिक एसिड अगर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो सल्फ़र भी सल्फ्यूरिक एसिड को बनाने के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोजन सल्फाइड बनाने में, हाइड्रोजन सल्फाइड भी एक गैस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट गैस है और ये जो है इसको बनाने में भी सल्फ़र का बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज़ है। और पेस्टिसाइड्स मतलब ऐसे ऐसे जो दवाइयाँ होती हैं जो छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मारती हैं और हमारे क्रॉप्स वगैरह को, हमारे फसल को बचाती हैं, उन्हें पेस्टिसाइड्स कहा जाता है। उन पेस्टिसाइड्स को बनाने में सल्फ़र बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आगे चलते हैं, क्लोरीन हमारे पास है। क्लोरीन भी एक इम्पॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट गैस है और इसका भी यूज़ हम करते हैं। एक तो पीवीसी बनाने में, पॉलीविनाइल क्लोराइड जो है इसको बनाने में हेल्प, ये हमारे पास हेल्प करता है। ये पॉलीविनाइल क्लोराइड क्या है, ये इसे हम नॉर्मली प्लास्टिक के तौर पे जानते हैं। जो हम प्लास्टिक यहाँ पर दिल्ली में यूज़ करते हैं, ये प्लास्टिक क्या है, ये पीवीसी है, पॉलीविनाइल क्लोराइड है। इसके अंदर क्लोरीन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्लोरीन को, प्लास्टिक को बनाने में क्लोरीन यूज़ होता है। ब्लीचिंग पाउडर में क्लोरीन यूज़ होता है, ये हम पढ़ चुके हैं। ब्लीचिंग पाउडर का हमने जब प्रोसेस पढ़ा था उसके अंदर क्लोरीन को हमने यूज़ किया था ब्लीचिंग पाउडर को प्रोड्यूस करने के लिए। प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर या स्टीरिलाइजेशन, मतलब पानी को साफ़ करने के लिए क्लोरीन का गैस का यूज़ किया जाता है। क्लोरीन को हम वाटर के अंदर डालते हैं तो क्या होता है, वो पानी को स्टीरिलाइज कर देता है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मार देता है और पानी साफ़ हो जाता है। उसके बाद हमारे पास कंपाउंड जो है वो है बोरेक्स। बोरेक्स एक कंपाउंड है जिसका फार्मूला है N A two B four O seven ten H two O. तो ये हमारे पास पूरा फार्मूला है बोरेक्स का। बोरेक्स एक इम्पॉर्टेंट कंपाउंड है जिसके बहुत ही ज़्यादा यूजेज हैं। एक हमारे पास है क्लीनिंग, ये हमारे पास क्लीनिंग लॉन्ड्री के लिए क्लीनिंग मतलब अब हमारे घर की सफाई वगैरह में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज़ है इसका। और ये आ, हमारे पास कॉस्मेटिक्स के अंदर यूज़ होता है। कॉस्मेटिक्स क्या है, जो भी आप नेल नेल पॉलिश वगैरह लगाते हैं तो वो आ, जो है उसके अंदर ये यूज़ होता है। कॉस्मेटिक्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं।
जैसे कि डिफरेंट टाइप्स की लिपस्टिक और नेल पॉलिश वगैरह और हमारे पास जो पाउडर वगैरह आते हैं, तो ये सारे कॉस्मेटिक्स के अंदर आते हैं। इसमें बोरेक्स बहुत ही यूज़ होता है। साथ में एक और इम्पॉर्टेंट यूज़ है इसका वेल्डिंग के अंदर। जब भी हम वेल्ड करते हैं दो चीज़ों को, दो रॉड्स को, या फिर अगर हम जोड़ने की कोशिश करते हैं तो क्या करते हैं, वहाँ पर हम उसको पहले तो हीट देते हैं, साथ में हम एक और उस उसको मेटल लगाते हैं ताकि वो मेटल क्या करे, उसमें ढल जाए और उसको ये वहाँ से जोड़ दे। तो ये जो मेटल हम लगा रहे हैं ये हमारे पास एक, इसे हम कहते हैं फ्लक्स। तो ये फ्लक्स जो होता है ये वेल्डिंग के अंदर क्या करता है, वहाँ पर खुद मेल्ट होकर उसको जोड़ देता है। तो इस तरह से ये हमारे पास बोरेक्स इस फ्लक्स के तौर पे भी यूज़ होता है। मतलब बोरेक्स को भी हम इस रॉड के तौर पे यूज़ कर सकते हैं जो कि उसको जोड़ने का काम करता है। उसके बाद हमारा एक कंपाउंड है एलम। एलम जो है इसे हम जो है फिटकरी भी कहते हैं। तो एलम बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। इसका फार्मूला है K two S O four A L two S O four twenty four H two O. ये पूरा इसका बहुत ही बड़ा फार्मूला है, तो इतना ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, बहुत ही आसानी से याद कर सकते हैं आप। एलम जो है ये यूज़ होता है प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर के अंदर, मतलब वाटर की स्टेरिलाइजेशन के अंदर। तो इसके अंदर अगर हम इसको ऐड कर देंगे वाटर के अंदर तो क्या होगा, वाटर के अंदर जो भी जो मटेरियल है, जो मेटल्स वगैरह हैं वो सारे अलग हो जाएंगे वाटर से और वाटर प्यूरिफाई हो जाएगा। टैनिंग ऑफ लेदर के अंदर एलम को यूज़ किया जाता है। टैनिंग ऑफ लेदर क्या है, जब भी हम लेदर बनाते हैं, जब लेदर बनाया जाता है तो क्या होता है, उसके अंदर सबसे पहले एनिमल्स की स्किन होती है, उस एनिमल्स की स्किन के अंदर से जो है बहुत सारे मटेरियल्स बनाए जाते हैं। तो एनिमल्स की स्किन के अंदर से ही लेदर बनाया जाता है और इस पूरा बनाने का जो प्रोसेस है वो अलग-अलग होता है। तो उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें भी यूज़ होती हैं और उन लेदर्स को जो है स्ट्रेट करना, फिर उन्हें जो है कंप्रेस करना, साथ में उन्हें कलर देना, उन्हें ब्यूटीफुल बनाना, ये सारा जो प्रोसेस है इसे टैनिंग ऑफ लेदर कहते हैं। अब टैनिंग ऑफ लेदर के अंदर एलम का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है और उसके अंदर ये एक किसी स्टेप पे यूज़ हो रहा होता है। उसके बाद हमारे पास है फायर एक्सटिंग्विशर। फायर एक्सटिंग्विशर क्या है, एक तरह के ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो कि आग को बुझाने के लिए हेल्प करते हैं, आग को बुझाने में यूज़ होते हैं। तो उनके अंदर जो है अगर हम इनको पुश करेंगे तो क्या होगा, आग जो है वो बुझ जाती है। तो एलम जो है इसको यूज़ किया जाता है फायर एक्सटिंग्विशर के अंदर और ये आग को बुझाने का भी काम करता है। एंटीसेप्टिक और वाउंड्स के अंदर भी हम इसे यूज़ करते हैं। एंटीसेप्टिक का मतलब है कि जब भी हमें कोई ज़ख़म हो जाता है उस पर हम इसको अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, हम हमारा वो ज़ख़म ठीक होने लगता है और वहाँ पर जो जरासीम वगैरह हैं वो भी नहीं लगते, हमारा ज़ख़म जो है वो प्यूरीफाई भी होता है इससे। तो एंटीसेप्टिक के तौर पे एक तरह की मेडिसिन्स के अंदर भी ये यूज़ किया जा सकता है।
उसके बाद हमारे पास है अमोनिया। अमोनिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड है जो कि फर्टिलाइज़र्स के अंदर यूज़ होता है। फर्टिलाइज़र्स के अंदर अमोनिया का एक बहुत ही बड़ा रोल है। अमोनिया फर्टिलाइज़र्स के अंदर जो है बहुत ही यूज़ होता है, क्योंकि फर्टिलाइज़र्स के अंदर क्या होता है, ज़्यादातर नाइट्रोजन होती है, तो अमोनिया के अंदर नाइट्रोजन मौजूद है, तो ये फर्टिलाइज़र्स के अंदर इसीलिए यूज़ किया जाता है। नाइट्रिक एसिड को बनाने के लिए भी अमोनिया यूज़ होता है। नाइट्रिक एसिड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एसिड है, इसको बनाने के लिए अमोनिया का यूज़ होता है। रिफ्रिजरेशन मतलब अमोनिया जो है एक कूलिंग इफेक्ट देता है, रिफ्रिजरेटर के अंदर भी यूज़ होता है। हमारे जो फ्रिज होते हैं उन फ्रिज के अंदर अमोनिया को यूज़ किया जाता है। बाद में चल के अमोनिया को जो है अब फ्रिज के अंदर कम यूज़ किया जाता है क्योंकि ये थोड़ा सा टॉक्सिक होती है। तो इस तरह से ये आज के हमारे लेक्चर में हमने इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स और कंपाउंड्स को देखा। होपफुली आपको लेक्चर पसंद आया होगा। इस लेक्चर के साथ हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट जो है एक्सरसाइजेज भी सॉल्व करेंगे और उसके बाद हम नेक्स्ट जो चैप्टर है उसको स्टार्ट करेंगे। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।